आज दिल्ली के पालम गांव के दादा देव मंदिर में पालम तीन सौ साठ की महापंचायत का आयोजन किया गया, जिसमें तीन सौ साठ खाप के पंचायत ने निर्विरोध प्रधान चौधरी राम कुमार सोलंकी को चुना और फूलमाला व पगड़ी पहनाकर पालम तीन सौ साठ के प्रधान नियुक्त किए। इस मौके पर नौजवानों ने बढ़ चढ़कर भाग लिया। बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद लेकर चौधरी रामकुमार ने पालम तीन सौ साठ प्रधान का पद संभाला। मीडिया ने चौधरी रामकुमार सोलंकी दादा देव मंदिर के प्रधान व अन्य से बात की। आजाद तोमर की रिपोर्ट, हर खबर दिल्ली, पालम गांव दादा देव मंदिर।
प्रधान एक ही होता है जो आज तीसरी बार, पहले पालम गांव ने चुना, आप उसके बाद में बीस तारीख को हमारे पहाड़े ने चुना, और आज हमारे जितने भी पालम खाप के तपे हैं उन उन सभी ने सर्वसम्मति से आज से राम कुमार जी तीन सौ साठ के अध्यक्ष हैं और ये सुचारू रूप से ईमानदारी से और ईमानदारी से नहीं चलेंगे तो हम कान भी पारना जानते। हम जो समाज के जो पीछे हमारे नियम थे उनको जीवित करने के लिए इस युवा को हम लेके आए। और मैं आज जितने भी भाई यहाँ पहुँचे हैं सबका हृदय से आभार व्यक्त करता हूँ और आशा करता हूँ कि समय समय पर जब भी आपको याद किया जाए आप इसी तरह आते रहेंगे और समाज को आगे बढ़ाने का काम करते रहेंगे।
रामकुमार जी, क्या कहना चाहेंगे जो एक तीन सौ साठ की आपको एक प्रधानी मिली और जिम्मेदारी मिली, उस पर आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, सबसे पहले मैं आप लोगों मीडिया का धन्यवाद करना चाहता हूँ। तो ऐसी जिम्मेवारी है जो मेरे को समाज ने दी है। समाज में कोई भी कुरीति है या कोई भी और समाज में हित के जो कार्य है जो सरकार द्वारा नहीं किए जाते हैं गाँव में, उनके लिए हमारे को समाज का एक खाप का प्रधान बनाया है। मैं समाज के हित के लिए समाज को साथ लेकर समाज के सहयोग से, अपने आप में अकेला कुछ नहीं हूँ। समाज मेरे साथ है तो मैं सब कुछ, अगर समाज साथ नहीं है तो मैं कुछ भी नहीं हूँ। सबसे पहले मैं समाज को साथ लेके चलूंगा और समाज के जो भी कार्य होंगे, समाज हित के जो कार्य होंगे, उनका पूरा तन मन धन से मैं आश्वासन देता हूँ, पूरा कराने की कोशिश करूँगा। आज पहली दफा इस हमारी जो तीन सौ साठ गाँव की तपा जो खाप हमारे यहाँ जो पंचायत हुई है महापंचायत, इसमें पहली दफा नौजवान तबका अस्सी परसेंट आया है। मैं नौजवान साथियों का धन्यवाद देना चाहता हूँ कि अब ये पंचायतों से जुड़ने लगे हैं, तो आगे अपने आप अगर नौजवान साथी पंचायतों से जुड़ेंगे तो संस्कारों से जुड़ेंगे। जो हमारे पुराने संस्कार हैं, हमारे देहात को जोड़ जोड़े रखते थे, जो हमारे घर को जोड़े रखते थे, उन संस्कारों पर चलने के लिए आज इन नौजवानों ने एक पग बढ़ाया है, पंचायत के साथ जुड़े हैं। मैं इन नौजवानों का तहे दिल से धन्यवाद करता हूँ।
प्रधान जी, आप दादा देव मंदिर के प्रधान भी हैं और आज हम बात करें जो तीन सौ साठ पालम प्रधान की, और जो यहाँ पे आज हमने देखा कि सभी सरदारी ने उनको निर्विरोध यहाँ पे चुना गया, तो क्या कहना चाहेंगे और आ, कितनी सरदारी आज यहाँ पे मौजूद थी?
आपके चैनल का धन्यवाद करते हैं। दादा देव मंदिर कमेटी बारह गांव, आप आए यहाँ, बड़ा अच्छा लगा। आपने जनता भी देखी जो आज दादा देव मंदिर पे पालम तीन सौ साठ की खाप के आदमी जो आए हुए थे, लोगों की आंख खुली की खुली रह गई। लोगों ने इतनी भीड़ कभी नहीं देखी थी और हमारे भी अंदाजा नहीं था कि इतने आदमी हमारे यहाँ दादा देव मंदिर में हमारे साथ लग जाएंगे, जुड़ेंगे। सभी तीन सौ साठ के तपे पैंतीस खाप जो हैं, पैंतीस की पैंतीस खाप दादा देव मंदिर के प्रांगण में आज दस बजे से साढ़े ग्यारह बारह बज गए, देख लो आप, अब भी लोग बाग खाना खा रहे हैं। इतना बड़ा स्वागतम जो राम कुमार चौधरी तीन सौ साठ अध्यक्ष का बनाया करा है, ये एक बहुत बड़ा अपने जो पूरे भारत का एक नाम रोशन करेंगे हम। अपने जो भी हमारे समाज की छत्तीस बरादरी की जो भी कोई समस्या होंगी, हम उन समस्या को भी दूर करेंगे। हमारे जो प्रधान जी राम कुमार तीन सौ साठ के अध्यक्ष, और जो हमने आज मरौली को अध्यक्षता दी, मरौली तीन सौ छियानवे है, तीन सौ तीन साठ के तपों में सबसे बड़ा पद है उनके पास। पृथ्वी सिंह अध्यक्ष बनाए और उजवा से कंवर सिंह ला कंवरलाल डागर, उनको हमने माइक संचालक बनाया।
क्या प्रधान जी, जिस तरह पालम तीन सौ साठ की हम बात करते हैं उसमें बीच में कई बार आता है कि ये तीन सौ साठ के और भी प्रधान हैं, क्या उनको ये एक मैसेज जाएगा आज का, आज को देख, आज की जो आ, स्वागत समारोह हुआ, जिस तरह चौधरी राम कुमार जी का यहाँ पे फूल माला और पगड़ी पहनाकर जो जोरदार स्वागत, और जिसमें कि जो नौजवान है उन्होंने भी बहुत बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया।
देखो जी, जो दूसरी पार्टी है वो दूसरी पार्टी घमंडी है, एक घर की है, एक परिवार की है, वो पूरे समाज की नहीं है। जो वो दूसरा तीन सौ साठ का दावेदार बना रहे हैं, अगर हमारा दादा भी था, हमारा बाप भी था, अब ये बन गए, फिर पालम गांव के आदमी उनका नंबर कब आएगा जो और इनके साथ लग रहे। अब राम कुमार है, पहले किशन था, किशन चौधरी ने इस्तीफा दिया, राम कुमार बने, राम कुमार इस्तीफा देगा, जब दूसरा बनेगा, कोई एक परिवार से थोड़ी ना बनेगा। आज उन लोगों ने भी खबर पहुंच गई, मैसेज पहुंच गए, दादा देव मंदिर पे राम कुमार के समर्थन में आ गए। उनकी आंख भी खुली की खुली रह गई। और मैं उनको आज भी देखना कहता चाहता हूं कि हमारे पालम गांव की समाज की बेइज्जती मत करवाओ, बैठ जाओ, ये दादा लाई नहीं है। पगड़ी पहनाई और फूलों से स्वागतम किया। मैं सभी खाप के सरदारियों से बार बार नमन करता हूं।
इस मटियाला जी, आप भी आए हुए, क्या कहना चाहेंगे जो आज यहाँ पे एक तीन सौ साठ के प्रधान को चुना गया, सभी सरदारी ने आशीर्वाद दिया?
सबसे पहले मैं मीडिया बंधुओं का धन्यवाद करना चाहूँगा। और आप देखिए, आज पूरी सकल पंचायत, पूरी तीन सौ साठ गांव की सरदारी, सभी बड़े बुजुर्ग, सभी नौजवान साथी आज यहाँ पहुँचे हैं मौजूद। इनकी मौजूदगी में आज रामकुमार पालम तीन सौ साठ को इनको प्रधान बनाया गया है, नियुक्त किया गया है। और इस बात के लिए इनको मैं ढेर सारी शुभकामनाएं, बधाई देता हूँ।
Like, share and comment. To subscribe this channel, please press the bell icon.